Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप सभी से Arsa roti की racipe शेयर करने वाली हूँ। तो इसके लिए मैंने एक के जी अरवा चावल लिया है। इसको मैंने दो से तीन घंटे के लिए पानी में फुला कर रखा था और उसके बाद इसको पानी, इसका जितना पानी है वो पानी हट जाए, इसलिए मैंने इसको एक कपड़े में फैला कर रखा था। और जब इसका पानी सब ख़त्म हो गया तो मैंने इसे मिक्सी में पीस लिया है।
Arsa roti बनाने के लिए मुझे सबसे पहले गुड़ की चाशनी बनाना है। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई पे थोड़ा सा पानी लिया है और पानी जब गर्म हो जाएगा तो इसमें मैं गुड़ को तोड़ के रखी हुई हूँ, उसको डाल दूँगी और उसके बाद में इसको अच्छे से चला चला कर इसको पिघला लेना है। एक के जी चावल के लिए आधा के जी गुड़ का इस्तेमाल मैंने किया है। जितना चावल रहता है उसका आधा गुड़ का इस्तेमाल किया जाता है Arsa roti बनाने के लिए। Arsa roti एक पारंपरिक पकवान है। इसको हम लोग किसी पर्व त्यौहार के टाइम में बनाते हैं और ख़ास करके इसे मकर संक्रांति के मौके पर हमारे यहाँ ज़रूर बनाया जाता है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और गुड़ का बना हुआ रहता है, इसलिए ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये हमारे शरीर को नुकसान नहीं पहुंचाता है।
गुड़ को अच्छे से पिघलाते हुए इसका चाशनी बनाना है और मैंने एक कटोरे में पानी लिया है और इसमें मैं चाशनी को देख ले रही हूँ कि ये बना है कि नहीं रोटी बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने इसको डाला तो ये नीचे में बैठ गया था पर थोड़ा सा फैल रहा था, तो इसको मैं और एक बार थोड़ा सा अच्छा से पका ले रही हूँ। और ये सौंफ है, सौंफ को मैं डाल दे रही हूँ और उसके बाद मैं एक बार फिर से चाशनी को चेक करूँगी कि ये पका है कि नहीं अच्छे से रोटी बनाने के लिए। तो इस टाइम पे मैंने चेक किया तो ये अच्छे से पक गया है, मतलब कि चाशनी को पानी में डालने से जो चाशनी है वो फैलता नहीं है, वो नीचे में बैठ जाता है। तो इससे पता चल जाता है कि ये रोटी बनाने के लिए परफेक्ट हो गया। तो अब इसमें मैं चावल जो मैंने पीस के रखा है, चावल का पाउडर, उसको मैं थोड़ा-थोड़ा करके डालूँगी और उसके बाद इसको अच्छे से मिलाते जाना है। सभी चावल के पाउडर को एक ही बार में नहीं मिलाना है, थोड़ा-थोड़ा करके मिलाना है, नहीं तो चलाने में दिक्कत होगा और अच्छे से ये मिल नहीं पाएगा। तो इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा करके डालते जा रही हूँ और इसके बाद इसको अच्छे से मिला लेना है। मैंने इसमें सिर्फ सौंफ मिलाया है और आप चाहें तो इसमें गड़ी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गड़ी डालने से और टेस्टी लगता है ये खाने में। अगर आप गुड़ की चाशनी अगर अच्छे से नहीं बनाएंगे तो रोटी जो है अच्छा नहीं बनेगा, वो रोटी फैल जाता है। तो इसलिए गुड़ की चाशनी जो होता है उसको अच्छे से ध्यान से बनाएं और जितना चावल ले उसका आधा ही गुड़ का इस्तेमाल करें। और गुड़ की चाशनी जब अच्छे से पक गई थी तब मैंने गैस को बंद कर लिया और उसके बाद ही मैंने आटा को मिलाने का काम किया है।
अब मैं गैस को ऑन करके दूसरी कढ़ाई बैठा दूँगी तेल गरम होने के लिए और जब तेल गरम होगा तब मैं इसका रोटी बनाना शुरू कर दूँ। तो मैं यहाँ पे रोटी बनाने से पहले हाथों में थोड़ा सा तेल ले ली हूँ। हाथों में तेल लगा लेने के बाद इसमें मैं प्लेट में तिल लिए, तिल को लिया है, तिल को डाल के चिपका ले रही हूँ और उसके बाद में मैं यहाँ पे रोटी को फ्राई कर रही हूँ। तो बस इसी तरह से मैं सभी रोटियों को बना लूँगी और फ्राई कर लूँगी और उसके बाद में मेरा रोटी बन के रेडी हो जाएगा। तिल डालने से रोटी का जो स्वाद है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, टेस्टी लगने लगता है। तो बस इसी तरह से मैं सभी रोटियों को बना ले रही हूँ और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप भी इस तरह से बना के ट्राई करें घर पे। तो आप सभी को मेरी Arsa roti की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और अगर रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे। और रोटी बनाने के बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा किचन का भी क्लीनिंग कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैं चूल्हा को पोंछ ले रही हूँ अच्छे से गीले कपड़े से और गीले कपड़े से पोंछ लेने के बाद मैं सूखे कपड़े से भी एक बार अच्छे से पोंछ लूँगी। और मुझे बहुत दिनों से टेबल के नीचे का जो पेपर है उसको भी चेंज करना था, तो यहाँ पर मैं पेपर को चेंज कर ले रही हूँ। तो इससे पहले मैंने यहाँ पे झाड़ू करके अच्छे से थोड़ा बहुत जाले वगैरह लग जाती है तो उसको मैंने साफ़ कर लिया है और उसके बाद मैं पेपर को दूसरा चेंज कर दे रही हूँ और फिर डब्बों सबको अच्छे से रख दे रही हूँ। आज का ब्लॉग मेरा बस यहीं तक का था। आशा करती हूँ कि आप सभी को पसंद आया हो और अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में एक नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।